बालाजी चोखट के उत्पाद लगाएं, पर्यावरण बचाएं पर्यावरण के प्रती अगाध, प्रेम और स्रथा मुझे प्रेरित करती है कि मैं अपना जोड़ी ब्यावसाय करूँ वह पर्यावरण के प्रती ना केवल चुड़ा हो बल्कि समर्पित जी हां, बालाजी चोखट के उत्पाद भारती मानक के अनुरूप सिमीट कंक्रीट से बने ऐसे उत्पाद हैं जिनकी लगने के बाद सडने गलने, दीमक लगने, तेढ़ा मेडा होने आदि से, स्थाई रुप से छुटकारा मिल जाता है और साथ ही साथ, ये सस्ते टिकाओं और मजबूत भी होते हैं मजबूती में बेमिशाल, चले सालों साल तब ही तो, अपने उत्किश उत्पादों के लिए पुरस्कृत, बालाजी चोखट आज बन गए हैं हम इंजिनियर्स की पहली पसंद, और नहीं कोई इस से बहतर जब हम सीमेंट और कंक्रीट के बने उत्पादों की बात करते हैं तो बालाजी चोखट का नाम हमारी जुबान पर सबसे पहले आता है उसी बालाजी चोखट का एक खास उत्पाद जो स्कूल कालेजों में बच्चों के बैठने के लिए प्रयूक तो होता है तो उसका नाम है बालाजी डेक्स ब्रेंच तो आईए हम आपको उसके फिटिंग के बारे में बताते हैं सीमेंट का या डेक्स ब्रेंच मुख्य रूप से नौव पीस को आपस में नट बोल्ट के द्वारा कस करके बनाया जाता है जिसमें दो पटिया होती हैं, चार पाए होते हैं, तीन बाइंडर होते हैं सबसे पहले हम दो बाइंडर को जमीन पर रखते हैं, और इनके बीच निश्चित दूरी मेंटेन करते हैं और इन बाइंडर के उपर आगे की तरफ में धाई फूट के दो पायों को खड़ा करके नट बोल्ट के द्वारा कसा जाता है और इसके बाद उसमें पीछे अर्थात उसी बाइंडर के उपर डेड़ फीट का दो पाया जो की डेक्स बेंच का पाया कहलाता है उसको लगा कर खड़ा करके और नट बोल्ट के द्वारा जो नट बोल्ट पाँच इंच तीन सूथ के होते हैं इनमें कस दिया जाता है पाया जाता है और इनके पश्चात जो धाई फिट का पाया है उसके उपर छे फिट बाई एक फिट की पटिया रखकर नट बोल्ट के द्वारा कस दिया जाता है इसी प्रकार बैठने वाले ब्रेंच की जो पटिया होती है ये 9 इंच चोड़ी और 6 फिट लंबी होती है इसको रखकर वैसे ही साड़े चार इंच बाई तीन सुथ के हेकसा नट बोल्ट के द्वारा कस दिया जाता है तो देखिए तयार हो गया आपके स्कूल का डैक्स बेंच घर घर की चोखट बाला जी चोखट